हाई फ्रेंड्स वेलकम ओन यूर चैनल मैं इंजिनिंग सपोर्ट विद न्यू एंड वेरी इंपोर्टेंट विडियो लेक्चर तो गाइस बेसिकली आज मैं आपको बताऊंगा कि फ्लाइस ब्रिक्स और रेड कले ब्रिक्स दोनों में क्या डिफ्रेंस है और दोनों का कंपैरिजन करने के बाद मैं ये भी क्लियर करूंगा कि आपको कौन सी ब्रिक्स यूज करनी चाहिए और कौन सी कंस्ट्रक्शन के लिए बेस्ट है तो जानने के लिए और water के mixture से ready की जाती है उन्हें flyess bricks कहा जाता है जो clay bricks से सस्ती भी होती है दूसरा clay bricks आमतोर पर clay या मिट्टी से एक rectangular shape में ready करके hard होने तक एक certain temperature तक elevated kiln में पकाई जाती है और ये bricks construction में सबसे ज़्यादा और commonly use होने वाली bricks है दूसरा अगर इनके size की बात करें तो flyess bricks क्योंकि mold से तयार की जाती है तो इनकी shape हमेशा uniform होती है पर handmade होने के कारण clay bricks का shape और size अनिवन रहता है तीसरा अगर इन दोनों के color की बात करें तो flyess bricks का color बहुती uniform और pleasing होता है पर clay bricks का color non uniform होता है basically clay bricks का color इसे बनाने वाली soil पर depend करता है फॉर्थ दोनों की finishing को देखें तो flyess bricks बहुती smooth finish देती है और इन पर plaster करने की कोई requirement नहीं होती पर normal clay bricks पर हमेशा plaster करने की जरूरत रहती है फिफ्थ अगर इनके weight की बात करें तो flyess bricks ही ज़्यादा हलकी होती है clay bricks से flyess bricks का weight 2.6 kg होता है और red bricks का 3.5 kg शिफ्थ है compressive strength तो flyess bricks की compressive strength लगबग 100 kg पर cm2 होती है और clay bricks की 35 kg पर cm2 सेवंथ है water absorption तो अगर दोनों के water absorption की बात करें तो flyess bricks कम पानी absorb करती है clay bricks के बजाए एक flyess bricks लगबग 6-12% water absorb करती है और एक clay brick लगबग 20-25% ओके फ्रेंड एट है density तो flyess bricks density में भी normal clay bricks से ज्यादा strong है नाइन्थ है mortar जो flyess bricks construction में कम लगती है normal clay bricks construction में ज्यादा तेंथ अगर wastage की बात करें तो wastage भी flyess bricks की ही कम है red bricks से जहां flyess bricks की side पर wastage 2-5% है वहीं red bricks की wastage 10% या इससे भी ज्यादा हो जाती है और last में बात आती है इन दोनों की cost की तो flyess bricks की cost भी लगबग 30% कम है clay bricks से जहां एक flyess bricks 4-6 रुपे की है तो वहीं red bricks लगबग 5-8 रुपे की पड़ती है तो इन दोनों के comparison से एक बात तो clear है कि flyess bricks red clay bricks से बहुत ज़्यादा बेटर है क्योंकि एक तो flyess bricks flyess से बनने के कारए environmental friendly है वहीं दूसरी तरफ इनकी red bricks से strength भी ज़्यादा है तो मैं तो यही कहूँगा कि आप अपनी construction के लिए बिना किसी doubt या हिच की चाहट से flyess bricks यूज़ कर सकते हैं पाच की वीडियो में यहीं तक और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को जादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करके दूसरे सभी भाईयों तक पुछाए ताकि है जानकारी और लोगों के भी काम आ सके तो चलिए फ्रेंड जद मिलता हुँ हमारी नेक्स वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बहतरीन टोपिक के साथ तब तक के लिए विदा लेना चाहूँगा धन्यवाद